अंग्रेज़ों की कहानियां हम बचपन से ही सुनते चले आ रहे हैं, जहां हम ये जानते हैं कि अंग्रेज़ों ने भारत पर 200 साल से भी ज़्यादा हुकूमत की और इन 200 सालों में इन्होंने बहुत सारे खजाने भारत से लूट लिए। भारत पर किसी ने भी राज किया, उसने भारत को जमकर लूटा और आज भारत की स्थिति को कुछ इस तरह से बना दिया है कि भारत की अर्थव्यवस्था को ठीक करने के लिए दूसरे देश से कर्ज लेने की जरूरत पड़ जाती है। भारत को पहले सोने की चिड़िया कहा जाता था, लेकिन जैसे ही ब्रिटिश ने यहाँ पर हुकूमत की, उसके बाद उन्होंने हमारे भारत का सारा धन लूट लिया। भारत के लूटे गए खजानों का अंदाजा लगाना काफी मुश्किल है, लेकिन भारत की विदेश मंत्री एस शंकर ने इन लूटी गई धनराशियों की संख्या बताई जो कि अंग्रेजों ने भारत से लूटी थी। 200 साल तक अंग्रेजों ने हुकूमत की, वो वापस चले गए, लेकिन साथ में भारत की सोने की चिड़िया कही जाने वाले भारत के सोने के पंख भी ले गए। अर्थशास्त्री उषा पटनायक ने ये बताया कि अंग्रेजों ने साल 1765 से 1938 तक कुल 9.2 ट्रिलियन पाउंड का खजाना इंडिया से लूटा और ये खजाना तकरीबन 45 ट्रिलियन डॉलर के बराबर है। अगर हम इसे देखें तो ये 3000 लाख करोड़ रुपए बनते हैं। 45 ट्रिलियन डॉलर इतनी ही ज़्यादा रकम है जो कि यूनाइटेड किंगडम की जीडीपी से भी 17 गुना ज़्यादा है। लेकिन दोस्तों सवाल फिर भी बनते हैं कि क्या ये रियल अमाउंट जो बताया जा रहा है वो सही है और इनकी टेक्निक क्या थी इन खजाने को लूटने की, और लूटे हुए खजाने को आज कहाँ पर छुपा कर रखा गया है या उन्हें कहाँ पर पहुँचाया गया। तो दोस्तों बने रहिए the fact unzippers की आज की वीडियो में। ब्रिटिश ने जो खजाने इंडिया से लूटे हैं वो खजाने का इस्तेमाल सिर्फ वो अपने लिए ही नहीं बल्कि दूसरे देशों की बढ़ोतरी के लिए भी करता था और वहाँ पे इंडिया का नामो निशान तक नहीं होता था, जिसमें कनाडा और ऑस्ट्रेलिया एक बड़े देश शामिल है। यानी कि इंडिया से जो पैसे लूटे जा रहे थे दूसरे देश के विकास के लिए इन पैसों का यूज किया गया। और सबसे हैरानी की बात यह है कि ये वो आंकड़े हैं जिनके अंदर भारत के कर्ज को जोड़ा नहीं गया और ब्रिटेन ने असल तौर पर भारत की कितनी संपत्ति लूटी है इसका भी पूरी तरह से कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं है। कहा जाता है कि अगर जितना पैसा ब्रिटेन ने चुराया या अगर उतने चुराए हुए पैसे को वो इंडिया में ही लगा देते, जिस तरह जापान ने अपनी कंट्री के साथ किया, तो आज दुनिया में सुपर पावर बनने से इंडिया को कोई नहीं रोक सकता था और आज के टाइम पर पूरी दुनिया के अंदर इंडिया सबसे पावरफुल कंट्री होती और भारत दुनिया के अंदर सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन सकता था। कहा जाता है कि अगर थोड़ी बहुत जो गरीबी थी वो भी इन पैसों से दूर हो सकती थी। बहुत सारे इंडियंस लोगों का भी ऐसा कहना है कि ब्रिटिश लोगों ने भारत की मदद की है और ब्रिटेन के पूर्व प्रधानमंत्री डेविड कैमरून का भी यही कहना है कि अंग्रेजों ने भारत पर हुकूमत तो की लेकिन उनकी काफी अर्थव्यवस्था को सुधार कर दिया और उनकी मदद भी की। मगर दोस्तों ये साफ झूठ के पीछे का काला सच सभी जानते हैं और यहीं से लूटी गई शान शौकत पर अंग्रेज आज भी इतराया करते हैं। सबसे पहले बुद्ध की ये साढ़े सात फीट ऊंची मूर्ति को देखिए। ये पिछले डेढ़ सौ सालों से इंग्लैंड के एक म्यूजियम के अंदर सेव करके रखी गई है। 1871 में बिहार के सुल्तानगंज से अंग्रेज इस मूर्ति को अपने साथ ले गए थे। अगर ये उस जगह से इसे ब्रिटेन ना ले गए होते तो आज ये बिहार के एक काफी बड़े म्यूजियम में रखी गई होती।
और आज के टाइम पर इसे जिस म्यूजियम में रखा गया है इसे बर्मिंघम बुद्धा के नाम से पुकारा जाने लगा है। ये मूर्ति आधे क्विंटल से भी ज्यादा वजनी है, जो कि रेलवे खुदाई के टाइम पर मिली थी। ये मूर्ति पूरी तरह से अशुद्ध तांबे से बनी हुई है। सैमुअल थॉटन नाम के एक अंग्रेज ने ही इस मूर्ति पर कब्जा किया था और इसे ब्रिटेन पहुंचाने में मदद की थी और आज भी इस मूर्ति को बर्मिंघम म्यूजियम के अंदर रखा गया है। आंध्र प्रदेश की नई राजधानी अमरावती बौद्ध धर्म का एक बहुत ही बड़ा केंद्र रही है। यहाँ पर अमरावती नाम का एक कस्बा है जो कि पहले गुंटूर जिले के अंदर आया करता था। यहाँ पर बौद्ध स्तूप के चारों तरफ पत्थरों का एक घेरा और दरवाजा बनाया गया था। इन पत्थरों पर काफी ही खूबसूरत डिजाइन्स बनाई गई थी। कहा जाता है कि ये ईसवीं से भी तकरीबन 300 साल पीछे का है और पहली ईस्वी से आठवीं ईस्वी के बीच इसके अंदर ये चूने की कारीगरी की गई थी। इसके अवशेष सत्रहवीं सदी के अंदर एक अंग्रेज अधिकारी ने खोज निकाले थे। वहीं 120 से भी ज्यादा पत्थरों को आज भी इंग्लैंड के म्यूजियम के अंदर सेव करके रखा गया है। कहा जाता है कि इन पत्थरों को 1820 के बाद इंग्लैंड भिजवाया गया। सरस्वती की संगमरमर की मूर्ति। 1890 के दशक में ब्रिटेन के एक म्यूजियम में सरस्वती की संगमरमर की मूर्ति भिजाई गई थी। अंग्रेजों की ये मूर्ति मध्य प्रदेश के धार जिले से मिली थी। मूर्ति के ऊपर अलग-अलग चीजों से अलग-अलग वर्ड लिखे हुए हैं। ब्रिटेन गवर्नमेंट का ऐसा कहना है कि ये मूर्ति 11वीं शताब्दी की है और उनका कहना है कि ये जैन धर्म की अमेरिका की मूर्ति है। टीपू सुल्तान और उनकी तलवार का इतिहास इंडिया के लिए काफी ही गौरवशाली रहा है और उनकी रत्नों से जड़ी हुई तलवार भी आज अंग्रेजों के पास ही है। उनकी शहादत के बाद ही उनकी अंगूठियां और उनकी तलवार उनके पास से ले ली गई। इस तलवार की मूठ पर टाइगर का लोगो बना हुआ है जो इसे काफी ही शक्तिशाली दिखाता है। टीपू सुल्तान की शान कही जाने वाली तलवार युद्ध के बाद अंग्रेजों के सामने ही पड़ी हुई थी। ईस्ट इंडिया कंपनी के मेजर थॉमस हॉट इसे अपने साथ ले गए। दोस्तों, अगर भारत और अंग्रेजों की बात की जा रही है उसके बीच में कोहिनूर का जिक्र ना आए ये तो मुमकिन ही नहीं। हर किस्म के हीरो के अंदर कोहिनूर दुनिया का सबसे महंगा हीरा है। कोहिनूर का मतलब होता है पहाड़ों पर जगमगाने वाली रोशनी। कहा जाता है कि इसे आंध्र प्रदेश के खदान कोंटूर में से निकाला गया था, लेकिन आज भी बहुत सारे ऐसे देश हैं जो कोहिनूर को अपने खुद के देश का होने का दावा करते हैं। कोहिनूर बहुत सारे अलग-अलग मुगल बादशाहों के पास भी रह चुका है। चौदहवीं सदी में ये हीरा अलाउद्दीन खिलजी के पास रह चुका है। इसके बाद 1526 में मुगल शासक बाबर ने इसे अपने पास रखा। बाबर ने अपने बाबरनामे के अंदर ये लिखा कि उन्हें ये हीरा इब्राहिम लोदी ने भेंट किया था। राजा रंजीत सिंह ने इस कोहिनूर हीरे को अपनी मृत्यु के बाद एक मंदिर में दान करने के लिए कहा, लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी ने उनकी वसीयत नहीं मानी। अंग्रेजों ने राजा रंजीत सिंह की सभी संपत्ति और उनके सभी राज्यों पर कब्जा कर लिया। ब्रिटिश लोगों ने इस हीरे को ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया को सौंपने की मांग की। कोहिनूर हीरा बहुत सारे मुगल बादशाहों से होता हुआ काफी लंबा सफर तय करके आज ब्रिटेन में रखा हुआ है। हाल ही में न्यूज चैनल्स और अलग-अलग जगहों पर कोहिनूर हीरा चर्चों का विषय बना रहा है। शिवाजी महाराज के पास तीन तलवारें थी। इनके नाम भवानी, जगदम्बा और तुलजा थे।
और इन्हीं की जगदम्बा तलवार इंग्लैंड के म्यूजियम में आज भी रखी गई है। ब्रिटेन के राजकुमार एडवर्ड सेवेंथ को भारत की यात्रा के दौरान यह तलवार तोहफे में दी गई थी। ये तलवार पहले महारानी एलिजाबेथ के पिता के पास थी। वहीं अगर बात करें भवानी और तुलजा तलवारों की तो ये 200 साल से किसी को नहीं मिली है, लेकिन आज के टाइम पर कुछ मराठा तलवारें सतारा के म्यूजियम में सेफ रखी गई है। तो दोस्तों ये थी the fact unzippers की आज की वीडियो। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली न्यू एंड latest वीडियो की अपडेट्स आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिल सके। Thank you for watching this video.